हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। हम पढ़ रहे हैं input and output devices. आज इस टॉपिक के रिलेटेड हमारा आखिरी लेक्चर होगा। पिछले दो लेक्चर्स में हमने input Devices पढ़े और और भी कुछ चीज़ें इसके रिलेटेड पढ़े, input Output Devices के रिलेटेड। आज हम Output Devices डिस्कस करेंगे वन ऑन वन और उसके बाद हम कुछ ड्यूअल डिवाइसेस को भी देखेंगे। Output Devices मैंने आपको कहा था पहले ही दिन कि Output Devices वो डिवाइसेस हमारे पास होते हैं जो डेटा को प्रोसेस करके हमें आउटपुट देते हैं। किसी बच्चे ने पूछा था एग्जीक्यूशन क्या होता है, यानी कि जो हम यहाँ से डेटा देता है देते हैं उसको प्रोसेस करने को एग्जीक्यूशन कहते हैं। यानी कि जैसे हम चाहते हैं इस तरह से इस पर प्रोसेस होने चाहिए, इस तरह से इस पर काम होना चाहिए, उसके बाद हमें एक डिज़ायर्ड आउटपुट मिलना चाहिए। वो डिज़ायर्ड आउटपुट हमें जिन डिवाइसेस के थ्रू मिलता है उन डिवाइसेस को हम Output Devices कहते हैं। ठीक है, तो Output Devices के बारे में ही आज हम पढ़ेंगे। क्या है Output Devices? The devices that take care of displaying the result, और आप इसको कह सकते हैं processed data after data processing and provide output to the outside world. और जो आउटपुट हमें मिलना चाहिए आउटसाइड वर्ल्ड में, वो हमें मिलता है कंप्यूटर से डेटा प्रोसेसिंग होने के बाद Output Devices के थ्रू। ठीक है, अब जो ब्रॉड कैटेगरी में अगर हम देखें तो हमारे पास जो आउटपुट हैं वो दो तरह के आउटपुट्स हैं। एक है हमारे पास टेंजिबल आउटपुट और दूसरा है हमारे पास non tangible output. Tangible output वो आउटपुट होता है जो हार्ड कॉपी की सूरत में होता है, जो एक फिजिकल एग्जिस्टेंस जिसकी होती है। जैसे आपने प्रिंटर को एक कमांड दे दी, वहाँ से आपको एक पेज प्रिंट होके मिलता है, वो पेज आप अपने हाथ में ले सकते हैं, you can feel that page, तो वो एक फिजिकल एग्जिस्टेंस रखता है। ऐसे आउटपुट को हम टेंजिबल आउटपुट कहते हैं और ऐसे Output Devices को हम टेंजिबल Output Devices कहेंगे जो आउटपुट देते हैं टेंजिबल आउटपुट। और कुछ ऐसे भी हमारे पास होते हैं जो नॉन टेंजिबल यानी कि सॉफ्ट कॉपी में होता है। फॉर एग्जांपल आपके मॉनिटर पे कुछ डिस्प्ले हुआ, आपने एक प्रोग्राम लिखा, उसमें आपका आउटपुट डिस्प्ले हुआ, वो आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले हुआ, तो फिजिकली आप उसको टच नहीं कर सकते हैं। ऐसे आउटपुट को हम कहते हैं नॉन टेंजिबल आउटपुट और ऐसे Output Devices को हम कहते हैं non tangible output devices. For example आपका जो स्पीकर है, आपके कंप्यूटर में जो स्पीकर लगा हुआ होता है, वो डेटा को प्रोसेस करके आपको आउटपुट में एक वॉइस दे देता है। वो वॉइस को आप फिजिकली टच नहीं कर सकते हैं, तो उसे हम कहेंगे नॉन टेंजिबल आउटपुट और ऐसे डिवाइस को हम कहेंगे non tangible output device. Clear है दोनों चीज़ें? तो ये ब्रॉड कैटेगराइजेशन हुआ। अब हम इनमें से एक एक करके को एक एक करके सभी Output Devices को डिस्कस करेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हमारे पास मॉनिटर। ठीक है, मॉनिटर आपको पता है ये आपके पास कंप्यूटर है, कंप्यूटर का स्क्रीन है, ठीक है, और इसके साथ आपके पास ये सीपीयू भी रहता है। लेकिन ये जो हमारे पास कंप्यूटर का स्क्रीन होता है इसको हम मॉनिटर कहते हैं। यहाँ पे आपको आउटपुट डिस्प्ले होता है। ठीक है, ये आउटपुट आपको जो देता है ये आउटपुट होता है नॉन टेंजिबल आउटपुट। आपको खुद समझ आ जाना चाहिए कि अब मैं हर एक डिवाइस पे डिस्कस नहीं करूँगा, आपको खुद समझ आना चाहिए कि ये जो आउटपुट हमें स्क्रीन पे मिलता है we can not touch it, we can not feel it, तो it is non tangible output.
क्लियर? तो ये जो हमारे पास मॉनिटर होता है, ये एक ऐसा विजुअल डिस्प्ले होता है जो डेटा को प्रोसेस करके आपने input के थ्रू, ये हमारे पास कीबोर्ड है, कीबोर्ड के थ्रू आपने डेटा दे दिया कंप्यूटर को, कंप्यूटर को प्रोसेस करता है और आउटपुट आपकी स्क्रीन पे मिलता है। ये जो आउटपुट आपके स्क्रीन पे मिलता है, इस डिवाइस को जिस पे ये आउटपुट आपको मिलता है, इसको हम मॉनिटर कहते हैं, या इसको आप डिस्प्ले भी कह सकते हैं, लेकिन मॉनिटर हम टेक्निकली इसको कहते हैं। अच्छा, ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? Visual display unit responsible for showing the visual visual is made up pixels to the user. यहाँ पे जो आपके पास आउटपुट डिस्प्ले में आ जाता है, मॉनिटर में जो आपके पास आउटपुट मिल जाता है, ये बना हुआ होता है छोटे छोटे डॉट्स का, जिन्हें हम पिक्सल्स कहते हैं। कोई भी इमेज, कोई भी टेक्स्ट हमारे पास जो बनता है वो हमारे पास पिक्सल्स का बना हुआ होता है, यानी कि छोटे छोटे डॉट्स का। पिक्सल्स का फुल फॉर्म अगर देखेंगे तो पिक्चर एलिमेंट्स, ठीक है, पिक्चर एलिमेंट्स का बना होता है। कोई भी पिक्चर आपके पास अगर कोई भी फॉर एग्जांपल इमेज बनेगी आपके स्क्रीन पे, वो पिक्सल्स की बनी हुई होती है। कितने आपके पास घने पिक्सल्स हैं, ठीक है, कितने ज़्यादा पिक्सल्स है उतना क्वालिटी ऑफ इमेज ज़्यादा होगा। तो यही पिक्सल्स का बना हुआ जो आउटपुट आपको स्क्रीन पे मिलता है, ठीक है, किस स्क्रीन पे? मॉनिटर पे मिलता है। अब हमारे पास ये जो मॉनिटर आउटपुट डिवाइस है, ये हमारे पास मल्टीपल किस्म का है। सबसे पहले हमारे पास है कैथोड रे ट्यूब, जिसे हम कहते हैं सीआरटी मॉनिटर भी। ये एक हमारे पास ट्रेडिशनल सिस्टम है, ठीक है। ट्रेडिशनल सिस्टम आपने देखा होगा, हमारे पास पहले इस तरह के कंप्यूटर्स होते थे, इस तरह के कंप्यूटर्स होते थे, इस तरह के कंप्यूटर्स होते थे हमारे पास, बल्जड तरीके से होते थे कंप्यूटर, ठीक है। ये आपके पास डिस्प्ले होता था और इस तरह से पीछे एक बल्जड फॉर्म में रहता है था, उसे हम कहते थे कैथोड रे मॉनिटर या सीआरटी मॉनिटर। ये हमारे पास ट्रेडिशनल तरीके के होते थे। इसमें वैक्यूम ट्यूब यूज़ होता था, इलेक्ट्रॉन गन वगैरह यूज़ होता था। हम उतना टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाएंगे, लेकिन अगर हम देखेंगे इसका साइज़ बड़ा होता था, ये थोड़ा सा बल्जड होता था, ठीक है। आपके पास जो पहले टीवी वगैरह होता था, टेलीविजन्स, वो बल्जड होती थी बाहर की तरह, तो इस तरह का होता था और इसका पावर कंजप्शन जो था वो बहुत ज़्यादा था, ठीक है, आज के कंप्यूटर मॉनिटर के मुकाबले में। किसने बनाया था ये? फर्डिनेंड ब्रॉन ने बनाया था 1897 में। इसके बाद इसमें थोड़ा सा चेंज आया, फ्लैट पैनल डिस्प्ले आए हमारे पास, जिसमें हमारे पास एल सी डीज़ या एल ई डीज़ भी आए। तो ये क्या होता था, ये अब आपके पास एक इस तरह का फ्लैट स्क्रीन आ गया, जिसको आप जो है अपने वॉल पे चिप चिपका सकते हैं एल सी डीज़ या एल ई डीज़ को। तो इस तरह से आपका जो बल्जड सिस्टम था वो एडवांस सिस्टम में ख़त्म होके अब फ्लैट सिस्टम आया, फ्लैट डिस्प्ले मॉनिटर आया आपके पास, जो लाइट वेट होता है और तो और इसमें पावर कंजप्शन भी कम होता है। इसकी फ्लैट शेप होता है, कोई बल्जट नहीं होता है, क्योंकि इसमें वैक्यूम ट्यूब्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं होता है। हमारे पास दो तरह के हैं एल ई डीज़, जिसको जिनको हम कभी-कभी लाइट इमिटिंग डायोड्स में, जिसमें छोटे छोटे जो हमारे पास बल्ब्स होते हैं, ये इमिशन, लाइट इमिशन पे काम करता है। एलईडीज़ लाइट इमिटिंग डायोड्स इसमें इस्तेमाल होते हैं। तो ये बनाया था जेम्स मिचल ने 1977 को में, ठीक है। इसमें ये हमारे पास टीएफटी टेक्नोलॉजी में ही आता है। इसके अलावा हमारे पास एलसीडीज़ है, ठीक है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्लेज जो हमारे पास बनाया था जॉर्ज हिलमेयर ने बनाया था 1968। ये दोनों हमारे पास फ्लैट डिस्प्ले मॉनिटर्स हैं। आपको इतना जो है डीप नहीं जाना है, लेकिन ये आप याद रखना है कि हमारे पास कैथोड रे मॉनिटर्स हैं, हमारे पास फ्लैट पैनल डिस्प्ले मॉनिटर्स है। अगर आप ये भी याद रखेंगे एलईडी किसने बनाया था, जेम्स मिचल ने, और एलसीडी किसने बनाया था, जॉर्ज हिलमेयर ने। ये हमारे पास मॉनिटर्स की कुछ कैटेगराइजेशन है। इसके बाद आता है हमारे पास प्रिंटर्स। प्रिंटर जो हमारे पास होता है ये हमें टेंजिबल आउटपुट देता है। जो ही आप प्रिंटर को कमांड देते हैं आपको एक पेज की सूरत में, एक फिजिकल एग्जिस्टेंस की सूरत में एक पेज मिलता है जिस पे आपका जो है आउटपुट होता है। प्रिंटर जो हमारे पास है ये आपको हार्ड कॉपीज़ की सूरत में डेटा देता है। कोई भी डेटा हो, चाहे कोई इमेज हो, हार्ड कॉपी की सूरत में आपको दे देता है। अब जो हमारे पास प्रिंटर्स है वो दो तरह के होते हैं। एक है हमारे पास इम्पैक्ट प्रिंटर्स, दूसरा होता है हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे क्वेश्चंस हमेशा हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो ssc का एग्ज़ाम हो या एसएसबी का एग्ज़ाम हो, हर एग्ज़ाम में इसके रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे पास जो इम्पैक्ट प्रिंटर्स होते हैं यहाँ पे इम्पैक्ट बनता है, यानी कि हमारे पास जो प्रिंटिंग हेड होता है उसके और पेपर के दरमियान फिजिकली टच हो जाता है, इम्पैक्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे फिजिकल टच होता है इसलिए इनको इम्पैक्ट प्रिंटर्स कहते हैं। और यहाँ पे हमारे पास जो प्रिंटिंग हेड होता है और पेपर के दरमियान कोई भी टच नहीं होता है, फिजिकल टच नहीं होता है, डायरेक्ट टच नहीं होता है, इसलिए इनको नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स कहते हैं। ये जो है ज़्यादा नॉइजी होते हैं और ये जो हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स होते हैं ये नॉइजलेस होते हैं और ज़्यादा इफेक्टिव रहते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स। क्लियर। अब हमारे पास जो इम्पैक्ट प्रिंटर्स हैं ये हमारे पास दो तरह के हैं। एक तो हमारे पास कैरेक्टर प्रिंटर्स है, दूसरा हमारे पास लाइन प्रिंटर्स है। इम्पैक्ट प्रिंटर्स की बात कर रहा हूँ मैं। कैरेक्टर प्रिंटर्स में हमारे पास डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, डेजी व्हील प्रिंटर है और लाइन प्रिंटर में यहाँ पे हमारे पास ड्रम प्रिंटर्स है, चेन प्रिंटर्स है, बैंड प्रिंटर्स है। क्लियर। ये हमारे पास पांच इम्पैक्ट प्रिंटर्स, इनको आप अच्छी तरह से जहन में रखिए। इसके बाद हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स है, उसमें आता है हमारे पास इंकजेट प्रिंटर, उसमें हमारे पास लेज़र प्रिंटर आता है और थर्मल प्रिंटर आता है। इस तरह से आपने इनको याद रखना है। इसको आपने याद रखा तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं आसान हो जाएंगे। आगे हम इन प्रिंटर्स को एक एक करके अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे।
हम पढ़ेंगे पहले इम्पैक्ट प्रिंटर्स। क्या होता है इम्पैक्ट प्रिंटर्स, जो अभी मैं आपके साथ बात कर रहा था, यहाँ पे हमारे पास जो प्रिंटिंग हेड होता है, ठीक है, ये प्रिंट हेड जो होता है इसके पीछे एक हैमर है, हैमर इस प्रिंटिंग हेड को प्रेस करता है और पेपर पे जो है वो कैरेक्टर छप जाता है। ऐसे प्रिंटर्स को हम इम्पैक्ट प्रिंटर्स कहते हैं। यानी यहाँ पे मैंने लिखा है hammer pushes the ribbon to the to draw the character on the paper, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास एक रिबन होता है, उस पर ये प्रिंट हेड जो है चिपक जाता है और उसके बाद ये पेज पे प्रिंट हो जाता है, कोई भी कैरेक्टर जो आपको आपको करंट जो आपको प्रिंट करना होगा। यहाँ पे टच होता है physically between ribbon and the paper, इसलिए ये ज़्यादा नॉइजी होता है, जो मैंने आपको ऑलरेडी कहा। अब यहाँ पे हमारे पास दो, मैंने आपको दो कैटेगराइजेशन बताए, एक कैरेक्टर प्रिंटर्स, एक मैंने आपको बताया लाइन प्रिंटर्स। कैरेक्टर प्रिंटर्स को कभी-कभी सीरियल प्रिंटर्स भी कहते हैं, आप लोग कंफ्यूज होते हैं एग्जाम में और आप जो है क्वेश्चन गलत कर बैठते हैं। कैरेक्टर प्रिंटर्स का दूसरा नाम सीरियल प्रिंटर्स भी है और लाइन प्रिंटर्स जो है हमारे पास, इनका दूसरा नाम बार प्रिंटर्स भी है। दोनों हमारे पास इम्पैक्ट प्रिंटर्स है, चाहे कैरेक्टर प्रिंटर्स हो या लाइन प्रिंटर्स हो। इनका दूसरा नाम भी ज़रूर याद रखिएगा, कभी-कभी एग्जामिनर ऐसे नाम नामों से इनको पुकारता है और आपको कन्फ्यूजन होता है। अब आते हैं हम कैरेक्टर प्रिंटर्स पे। सबसे पहले हमारे पास जो कैरेक्टर प्रिंटर है वो है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, ठीक है। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो हमारे पास कैरेक्टर प्रिंटर है, इसको डॉट मैट्रिक्स क्यों कहते हैं? देखिए मैट्रिक्स क्या होता है। मैट्रिक्स हमारे पास कोई ऐसा पैटर्न होता है जिसमें रोज एंड कॉलम्स में कोई चीज़ होती है, उसको हम कहते हैं मैट्रिक्स। क्लियर। यहाँ डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में क्या होता है, यहाँ पे हमारे पास एक चिप जैसा होता है, उसमें जो है पिन्स होती हैं, ठीक है, और पिन्स किस फॉर्म में होती है, रोज एंड कॉलम्स की फॉर्म में। इन रोज एंड कॉलम्स में जो हमारे पास पिन्स रहते हैं इसी को हम कहते हैं मैट्रिक्स, इसलिए इसको कभी-कभी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहते हैं, ठीक है। इसको किस नाम से पुकारते हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के नाम से, क्योंकि इसमें मैट्रिक्स की सूरत में रोज एंड कॉलम्स की सूरत में पिन्स होते हैं, उन्हीं पिन्स के द्वारा जो है वो प्रिंट हेड काम करता है और इस पे जो है किसी भी पेज और इससे हम किसी भी पेज पे कोई भी चीज़ प्रिंट कर सकते हैं। नॉर्मली इसमें नाइन टू ट्वेंटी फोर पिन्स होती है, किसमें, प्रिंट हेड में, और उसी प्रिंट हेड में, प्रिंट हेड से हम कोई भी चीज़ जो है प्रिंट कर सकते हैं। दे में देखिए मैंने आपको बताया इसको मैट्रिक्स क्यों कहते हैं, इस तरह से पिन्स होते हैं इस पर, ठीक है। ये हमारे पास प्रिंट हेड्स है, इस पे प्रिंट पिन्स होते हैं, इन्हीं पिन्स के द्वारा हम कोई भी कैरेक्टर प्रिंट कर सकते हैं। तो ये मैट्रिक्स की फॉर्म है, इसलिए इसको कहते हैं डॉट मैट्रिक्स। अगर आपने अभी तक आपको ये नहीं पता था कि डॉट मैट्रिक्स इसको नहीं क्यों कहते थे, तो आज आप लोगों को समझ आ गया, क्योंकि इसमें मैट्रिक्स की फॉर्म में जो पिन्स होते हैं वो pins matrix rows and columns की सूरत में एक पैटर्न में रहते हैं, इसलिए इसको डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहते हैं, ठीक है। इसके बाद अब आपने इसमें ये चीज़ समझनी है कि जितना ज़्यादा इसमें पिन्स होंगे, नंबर ऑफ़ पिन्स ज़्यादा होंगे तो परफॉर्मेंस भी उतनी ज़्यादा होगी, यानी कि उसमें नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स आप ज़्यादा प्रिंट कर सकते हैं और उसकी क्वालिटी भी ज़्यादा हो सकती है। अगर आप इसकी नॉर्मल स्पीड की बात करें तो यहाँ पे 100 to 600 characters per second CPS जिसको हम कहते हैं कैरेक्टर्स पर सेकंड, तो 100 to 600 characters per second ये प्रिंट करता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंट प्रिंटर, ठीक है। अभी आपको समझ आया डॉट मैट्रिक्स को क्यों कहते हैं। दूसरा है हमारे पास डेजी व्हील प्रिंटर, ये भी हमारे पास कैरेक्टर प्रिंटर ही है। इसको डेजी व्हील क्यों कहते हैं? हमारे पास एक व्हील की सूरत में, ये देखें इस तरह से इसमें प्रिंट हेड्स रहते हैं, ठीक है, इस तरह से इसमें प्रिंट हेड्स रहते हैं और ये एक डेजी फ्लावर की शेप ले लेता है, ठीक है, इसलिए इसको कहते हैं डेजी व्हील प्रिंटर। समझ आई आपको मेरी? क्योंकि ये जो डेजी फ्लावर होता है हमारे पास, उसके साथ इसकी मुशाबत की जाती है। यहाँ पे हमारे पास इस तरह से इस डिस्क के साथ चिपके होते हैं ये प्रिंट हेड्स, इसलिए क्योंकि ये मैकेनिज्म डेजी फ्लावर की तरह होता है, इसलिए इसको कहते हैं डेजी व्हील प्रिंटर। इसकी अगर हम स्पीड देखें तो वो होती है हमारे पास 25 टू 55 कैरेक्टर्स पर सेकंड, ठीक है। आपको स्पीड नहीं कहा जा पूछा जाएगा क्योंकि इसमें वेरी करता है, बहुत सारी अलग अलग बुक्स अलग अलग चीज़ें देते हैं, क्योंकि इसमें जो है हमारे पास कोई डेफिनेट काउंट नहीं है स्पीड का, लेकिन आपको अक्सर पूछा जाएगा इसकी स्पीड किसमें मेजर की जाएगी, कैरेक्टर्स पर सेकंड, क्योंकि ये कैरेक्टर प्रिंटर है। एक और हमारे पास कैरेक्टर प्रिंटर है, वो है ड्रम प्रिंटर, ठीक है, वो है हमारे पास ड्रम प्रिंटर। तो ड्रम प्रिंटर जो हमारे पास है ये एक ड्रम की सूरत में होता है, नाम से ही आपको पता चलेगा, ठीक है, नाम ही काफ़ी है। ये एक आपके पास एक ड्रम की सूरत में होता है और इसके ऊपर जो है एक पेज होता है जिस जिस पे कोई चीज़ प्रिंट करनी होती है, वो उसके इर्द गिर्द रोल हुआ होता है, तो उस पे ही जो है प्रिंट किया जाता है कैरेक्टर वाइज। अच्छा सॉरी, उस पे ही प्रिंट किया जाता है लाइन वाइज, उसमें लाइन लाइन वाइज प्रिंट किया जाता है। इसकी स्पीड अगर हम देखेंगे तो ये होती है हमारे पास 300 टू 2000 लाइंस पर minute, two three hundred to two thousand lines per minute, यानी कि एल पी एम जिसे हम कहते हैं, ठीक है, लाइंस पर मिनट, ठीक है। तो ये हमारे पास अब कैरेक्टर प्रिंटर नहीं रहा, ये हमारे पास लाइन प्रिंटर है। पहले दो हमने जो पढ़ा, एक डेजी व्हील, उससे पहले डॉट मैट्रिक्स, वो हमारे पास कैरेक्टर प्रिंटर्स है, इसलिए उनकी स्पीड किसमें मेजर की जाती है, कैरेक्टर पर सेकंड। लेकिन ये हमारे पास ड्रम प्रिंटर जो है, ये लाइन प्रिंटर है, इसकी स्पीड रहती है 300 टू 2000 लाइन्स पर मिनट। इसके अलावा हमारे पास चेन प्रिंटर है, यहाँ पे एक चेन की सूरत, इस तरह से चेन होती है, ठीक है, इस तरह से चेन होती है, और इसमें जो है हमारे पास एक साइड में एक पेपर लगा हुआ होता है और एक रिबन लगा हुआ होता है, उस पे जो है पेपर इस तरह से बाहर निकलता है और उसमें प्रिंट हो जाते हैं कैरेक्टर्स।
अब देख लीजिए, क्योंकि ये चेन की सूरत में होता है इसलिए इसको चेन प्रिंटर कहते हैं। इसका कैरेक्टर सेट डिफरेंट होता है, डिफरेंट प्रिंटर्स में अलग अलग वेरिएंट्स में आता है। 48 होता है कैरेक्टर सेट, 64 होता है या 96 का कैरेक्टर सेट होता है। आपसे हो सकता है पूछा जाए कितने वेरिएंट्स में आता है, तो इसमें से आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, तो इन तीन को आपने याद रखना है। इसकी स्पीड होती है 300 टू 500 लाइन्स पर मिनट। ये भी हमारे पास लाइन प्रिंटर है, इन, इसके साथ साथ ये भी हमारे पास लाइन प्रिंटर है। और इसके बाद आता है हमारे पास बैंड प्रिंटर, ठीक है। बैंड प्रिंटर, इसको कभी-कभी हम बेल्ट प्रिंटर भी कहते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा वो टेप रोल जो, जो इस तरह से रोल होता है, ठीक है, इस तरह से होता है ना टेप रोल, तो टेप को जब हम खोलते हैं तो वो एक बैंड की सूरत ले लेता है या बेल्ट की सूरत ले लेता है। क्योंकि एक बैंड की सूरत में होता है इसलिए इसको जो है बैंड प्रिंटर कहते हैं। या आपके पास वो टिश्यू रोल्स जो होते हैं ना, वहाँ से भी आपको पता चलेगा वो एक बैंड की सूरत ले लेता है ना, उसी तरह से होता है एक बैंड, उस पर हमारे पास जो है कैरेक्टर्स लिखी हुए होते हैं और पेज के साथ वही चिपक जाता है और आपका, आपके पेज पे जो है कैरेक्टर्स प्रिंट हो जाते हैं, इसलिए इसको बैंड प्रिंटर भी कहते हैं, इसको बेल्ट प्रिंटर भी कहते हैं। अच्छा, इसमें हमारे पास एक चीज़ ये है कि अगर आप इसमें, जो आपने इसमें बैंड लगाया हुआ है उसका एक फ़ॉन्ट है, आप उसको बदल सकते हैं और दूसरा जो है बैंड लगा सकते हैं, उसका फ़ॉन्ट जिस तरह से होगा उसी तरह से फ़ॉन्ट आ जाएगा आपके कैरेक्टर्स का। यानी कि font size can be change by changing the band. अगर आप बैंड चेंज करेंगे तो आप फ़ॉन्ट साइज़ भी चेंज कर सकते हैं, ये वेरिएंट है इसमें। अच्छा, ये है बेहतर किससे, ड्रम प्रिंटर और चेन प्रिंटर, जो हमारे पास दो लाइन प्रिंटर्स हैं, उन दो लाइन प्रिंटर्स से यही बैंड प्रिंटर बेहतर माना जाता है। इसकी स्पीड है 300 टू two twenty five hundred lines per minute, 300 to twenty five hundred lines per minute है इसकी स्पीड। अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे पास कौन कौन सा जो है लाइन प्रिंटर है या हमारे पास कौन कौन सा प्रिंटर है जिसका, जिसकी speed line sorry lines per minute में मेजर की जाती है, तो तीन है हमारे पास। एक है हमारे पास ड्रम प्रिंटर, एक है हमारे पास चेन प्रिंटर और एक है हमारे पास बैंड प्रिंटर। क्लियर? ठीक है, अब आपको याद रहा कि हमारे पास कैरेक्टर प्रिंटर्स को कितने हैं, दो है हमारे पास डेजी व्हील और उसके बाद उससे पहले हमारे डॉट मैट्रिक्स, इसके बाद हमारे पास है तीन जो हमारे पास लाइन प्रिंटर्स है वो है एक ड्रम प्रिंटर, चेन प्रिंटर और तीसरा हमने जो अभी पढ़ा वो है बैंड प्रिंटर। क्लियर है? इसके बाद आता है हमारे पास non impact printers. Non impact printers का मैंने आपको कहा ऐसे प्रिंटर्स जहाँ पे फिजिकल टच नहीं होता है प्रिंट हेड और पेपर के दरमियान, ऐसे प्रिंटर्स को हम कहते हैं non printers, non impact printers. तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स में हमारे पास लेज़र प्रिंटर है, इंकजेट यूज़ हो, टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, केमिकल टेक्नोलॉजी यूज़ होती है, ज़ीरोग्राफिक टेक्नोलॉजी यूज़ होती है या इलेक्ट्रोस्टैटिक टेक्नोलॉजी यूज़ होते हैं। ये सभी टेक्नोलॉजीज यूज़ होती हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स में। यहाँ पे कोई फिजिकल या डायरेक्ट टच नहीं होता between print head and paper, ठीक है, इसलिए ये नॉइजी नहीं होती है, नॉइज फ्री होती है। There is no direct contact with the paper, therefore it is noise free.
अच्छा, हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स में कौन कौन से प्रिंटर आता है? सबसे पहले हमारे पास इंकजेट प्रिंटर आता है। आपने देखा होगा हमारे पास कुछ प्रिंटर्स ऐसे होते हैं जिनमें हम कार्ट्रिज बार बार चल चेंज करते हैं, तो वो कार्ट्रिज वाले जो हमारे पास प्रिंटर्स होते हैं ना, वो कार्ट्रिज वाले प्रिंटर को ही हम इंकजेट प्रिंटर कहते हैं। Printers are made by spraying a pattern of ink droplets on the paper with nozzle. हमारे इसमें एक नोजल होता है, उसके थ्रू जो है चार्जड जो हमारे पास कलर ड्रॉपलेट्स होते हैं वो हमारे जो है पेपर पे स्प्रे हो जाते हैं, उससे हमारा हमारे पेपर पे कैरेक्टर्स प्रिंट हो जाते हैं। तो ऐसे प्रिंटर्स को हम कहते हैं इंकजेट प्रिंटर्स। इसमें हम हमारे पास कलर प्रिंटिंग भी हो सकती है, ठीक है। अभी तक जो हमारे पास लाइन प्रिंटर्स हो या हमारे पास जो कैरेक्टर प्रिंटर्स हो, वो हमारे पास ग्राफिक्स प्रिंटिंग के लिए बेहतर नहीं है, लेकिन ये जो हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स हैं ये बेहतर है हमारे पास ग्राफिक प्रिंटिंग के लिए। उसमें सबसे जो है आला माना जाता है इंकजेट प्रिंटर। अच्छा, कलर प्रिंटर्स हमारे पास, हम इसमें कलर प्रिंटिंग भी कर सकते हैं। कार्ट्रिज जो हमारे पास होते हैं उसमें चार कलर्स हम यूज़ कर सकते हैं, black, yellow, cyan and then magenta. इन चारों को मिला के हम बहुत सारे और कलर्स निकाल सकते हैं। तो इसकी स्पीड जो है वो हमारे पास है, ये हमारे पास बेसिक कलर्स रहते हैं, ये याद रखना। हमारे पास इसकी स्पीड रहती है one to sixteen page per minute, क्योंकि ये हमारे पास इम्पैक्ट प्रिंटर है, इनकी स्पीड पेज पर मिनट में मेजर की जाती है। तो इसकी स्पीड है one to sixteen pages per minute. किसकी? इंकजेट प्रिंटर की। याद रहा आपको, इसमें कार्ट्रिजेस वगैरह इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है laser printer. Laser printer laser technology का इस्तेमाल करता है। तो इसमें एक लेज़र बीम है जो जो है हमारे पास एक पेपर पे पड़ जाती है और उस पेपर पे जो है हम जो है प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। इस लेज़र टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है इसमें, ये एफिशिएंट इसकी परफॉर्मेंस होती है देन अदर, क्योंकि लेज़र टेक्नोलॉजी सबसे आला माना मानी जाती है, इसलिए इसकी जो परफॉर्मेंस रहती है वो बाकी प्रिंटर से बेहतर रहती है। इसकी जो स्पीड है वो है twenty to forty page per minute, ठीक है, वो है जो नॉर्मली हम देखते हैं। लेकिन कमर्शियल पर्पज़ पे इसको और ज़्यादा एनहेंस किया गया है, वहाँ पे थाउजेंड पेज पर मिनट तक भी इसकी स्पीड जा सकती है। लेज़र प्रिंटर की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये भी हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। इसके अलावा हमारे पास एक थर्मल प्रिंटर है। थर्मल प्रिंटर्स जो है ये हमारे पास स्पेसिफिक हीट सेंसिटिव पेपर इसमें इस्तेमाल की जाती है। तो हीट सेंसिटिव पेपर्स पे हम जो है कोई भी प्रिंट बना सकते हैं, लेकिन इसमें पहले हीट किया जाता है प्रिंटर को और उसके थ्रू फिर एक हीट सेंसिटिव पेपर पे कोई भी कैरेक्टर प्रिंट किया जाता है। इसमें इसको कभी-कभी इलेक्ट्रो थर्मल प्रिंटर भी कहते हैं, ऐसे प्रिंटर्स को कभी-कभी थर्मल ट्रांसफ़र प्रिंटर्स भी कहते हैं, या फिर इनको थर्मल वैक्स ट्रांसफ़र प्रिंटर्स भी कहते हैं। ये सभी इनके एक्रोनिम्स हैं, ठीक है। इसमें हम जो तो इनको हम इन नामों से भी थर्मल प्रिंटर्स को हम इन नामों से भी पुकारते हैं, ठीक है। तो इसमें हमारे पास हीट सेंसिटिव पेपर होता है। हम ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में नहीं जाएंगे क्योंकि ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन ये आप याद रखें कि इसमें हीट सेंसिटिव पेपर इस्तेमाल किया जाता है। इसके कुछ और भी नाम है थर्मल प्रिंटर के, यानी कि इलेक्ट्रो थर्मल प्रिंटर्स भी कहते हैं इनको, थर्मल ट्रांसफ़र प्रिंटर्स भी कहते हैं या थर्मल वैक्स ट्रांसफ़र प्रिंटर्स भी कहते हैं। इनकी जो स्पीड रहती है वो sixty sorry twenty to sixty page per minute की रहती है। तो अब हमारे पास तीन पेज प्रिंटर्स आए, एक है हमारे पास थर्मल प्रिंटर्स, एक है हमारे पास लेज़र प्रिंटर्स, और इससे पहले हमने जो पढ़ा वो था इंकजेट प्रिंटर्स। ये तीन हमारे पास नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स आते हैं, वो भी जो पेज पर मिनट की स्पीड से चलते हैं, ठीक है, क्लियर। ये हमारे पास है पेज प्रिंटर्स। अच्छा, इसके अलावा भी हमारे पास कुछ प्रिंटर्स हैं जिन जो ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी आप जहन में रखें, हो सकता है आपसे पूछा जाए which of the following is not a type of printer. तो इसके बाद हमारे पास जो है और है वो है एलईडी प्रिंटर्स हमारे पास आजकल हैं। फोटो इंकजेट प्रिंटर्स जो फोटोज़ वगैरह प्रिंट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये एलईडी प्रिंटर्स जो हमारे पास हैं इनमें एलईडीज़ का इस्तेमाल किया जाता है, लाइट इमिटिंग डायोड्स का इस्तेमाल किया जाता है। और तो और हमारे पास मल्टी फंक्शन प्रिंटर्स भी है जिनको हम ऑल इन वन प्रिंटर्स भी कहते हैं। थ्री डी प्रिंटर्स हम हमारे पास आ, आ गए हैं जिसमें हम थ्री डी पिक्चर को जो है प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास और भी टाइप ऑफ प्रिंटर्स हैं। I am sure कि आप लोगों को अब प्रिंटर्स में कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको कोई जो है इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद हमारे पास एक और जो हमारे पास जिसको हम टेंजिबल Output डिवाइस कहेंगे, क्योंकि प्लॉटर हमारे पास ग्राफ्स जो है ग्राफिकल आउटपुट्स देता है, ड्राइंग्स वगैरह हम कर सकते हैं प्लॉटर पे। तो प्लॉटर हमारे पास एक आउटपुट ऐसा Output डिवाइस है जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये हमारे पास एक प्रिंटर की सूरत में होता है, लेकिन थोड़ा साइज़ में बड़ा होता है, जिसमें हम बड़े-बड़े जो है पिक्चर्स वगैरह जो है उसको प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास जो प्रिंटर प्लॉटर है वो दो तरह के हैं, कि फ्लैट बेड प्लॉटर और एक है ड्रम प्लॉटर, ठीक है। फ्लैट बेड ऐसे ही बिल्कुल फ्लैट होता है, वो ड्रम हमारे पास इस तरह से होता है जिसमें इसके इर्द गिर्द जो है पेपर रहता है, वो घूमता है इसके इर्द गिर्द, उस पर प्रिंट ही किया जाता है। तो प्लॉटर हमारे पास क्या है, एक ऐसा Output डिवाइस जिसमें हम ड्राइंग्स वगैरह जो है प्रिंट करते हैं, इमेज बड़ी बड़ी इमेज वगैरह प्रिंट करते हैं। किसने बनाया था ये? रेमिंगटन रैंड ने बनाया था, याद रखें इसको। इसके बाद हमारे पास हेडफोन्स है, हेडफोन हमारे पास Output डिवाइस है। देखिए हमारे पास, मैंने आपको इससे पहले भी पता पढ़ाया था, एक है हमारे पास माइक जिसमें हम यहाँ से input देते हैं, एक है हमारे पास हेडफोन्स जिसमें माइक का कोई कॉन्सेप्ट नहीं रहता है, जिसमें हम सिर्फ सुनते हैं, ठीक है। यहाँ से आवाज़ नहीं जा सकती है बल्कि वहाँ से सिर्फ आवाज़ आती है, उसको हम कहते हैं हेडफोन्स। हेडफोन्स हमारे पास इसमें जो है आपने देखा होगा हमारे पास बड़े-बड़े इस तरह से हेडफोन्स होते हैं, इसमें छोटे-छोटे स्पीकर्स लगे हुए होते हैं इन दो हमारे पास एयरपॉड्स में, ठीक है। तो ईयरबड्स जो हमारे पास रहते हैं इनमें छोटे-छोटे लाउड स्पीकर्स रहते हैं, तो उस इनको हम हेडफोन्स कहते हैं। ये भी हमारे पास एक Output डिवाइस है। इसको किसने बनाया था? एन बाल्डविन ने बनाया था, ठीक है। इस तरह से आप उसको याद भी रख सकते हैं कि एक गंजा है उसके सर पे ये, ये हेडफोन है, तो उसको आप एन बाल्डविन के नाम से पुकारते हैं। बाल्ड होता है गंजा, ठीक है।
तो हेडफोन और बाल्ट को आप इस तरह से मिक्स कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास है स्पीकर्स, ये भी हमारे पास आउटपुट डिवाइस है। ये अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने, इससे पहले भी स्पीकर्स बहुत लोगों ने बनाए थे, लेकिन पहली बार पेटेंट किसने किया था? पहली बार पेटेंट किया था अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने। ये भी हमारे पास आउटपुट डिवाइसेस है, क्योंकि स्पीकर्स को आपको पता है क्योंकि कंप्यूटर के साथ इनको कनेक्ट करके जो है आप वॉइस जो है उसको एनहेंस कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास प्रोजेक्टर्स रहते हैं। प्रोजेक्टर्स हमारे पास ऐसे डिवाइस है जिसमें हम इमेज या वीडियो को जो है बड़ा एनहेंस करके उसका साइज़ जो है प्रोजेक्टर स्क्रीन पे पेश करते हैं। इस तरह से हमारे पास ये फॉर एग्जांपल ये आपके पास लैपटॉप है, इस पर आपका आपका जो है कोई डिटेल्स है, कोई इमेज है, कोई प्रेजेंटेशन है, इसके साथ आप कनेक्ट करते हैं जो प्रोजेक्टर, ठीक है। प्रोजेक्टर में हमारे पास इस तरह से लाइट बाहर पड़ती है और वो पड़ती है प्रोजेक्टर स्क्रीन पे, ठीक है। प्रोजेक्टर स्क्रीन पे एनहेंस किया जाता है। ये जो इस कंप्यूटर पे हम हमारी प्रेजेंटेशन होती है वो प्रोजेक्टर स्क्रीन पे आ जाती है इस प्रोजेक्टर के थ्रू, और यहाँ पे आप उस प्रेजेंटेशन को जो है एनहेंस कर सकते हैं, उसके साइज़ को बढ़ा सकते हैं या कोई वीडियो प्ले कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास आउटपुट डिवाइसेस। तो पहली बार पहला डिजिटल प्रोजेक्टर, ठीक है, अगर डिजिटल प्रोजेक्टर की बात करें तो जीन डॉलगॉफ ने पहले पहला डिजिटल प्रोजेक्टर बनाया था। इसके बाद है हमारे पास डुअल डिवाइसेस, कुछ दो जो दोनों input और आउटपुट डिवाइसेस की का, का काम करते हैं। सबसे पहला है हमारे पास फैक्स, जो मैंने पहले भी हमारे पहले लेक्चर में जिक्र किया था इसका। तो सबसे पहले हमारे पास फैक्स, जिसको हम फैक्सिमल भी कहते हैं, कुछ लोग इसको फॉर अवे ज़ेरॉक्स भी कहते हैं। तो इसका इसको कभी कभी जो है टेलीकॉपिंग भी कहते हैं, टेलीफैक्स भी कहते हैं, ठीक है। फैक्स को ये हमारे पास एक टेलीफोनिक ट्रांसमिशन होता है स्कैन डॉक्यूमेंट्स का। यहाँ पे हमारे पास एक लैन है, ठीक है, हमारे पास एक लैंडलाइन फ़ोन है, ठीक है, इसके साथ एक वायर कनेक्टेड होते हैं और यहाँ पे दूसरा हमारे पास लैंडलाइन फ़ोन है। तो इसी वायर के थ्रू हम इस डॉक्यूमेंट को सेंड कर सकते हैं। जो हमारे पास टेलीफोनिक ट्रांसमिशन लाइन होती है उसी के थ्रू हम स्कैन डॉक्यूमेंट को सेंड करते हैं, उसको हम फैक्स कहते हैं या फैसिमाइल, ठीक है। ये पहली बार किसने बनाया था? अलेक्जेंडर बैन ने बनाया था 1943 में। ये हमारे पास डुअल डिवाइस है क्योंकि हम यहाँ से भी जो है कोई डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं और वहाँ से भी रिसीव कर सकते हैं, इसलिए फैक्स को कहते हैं डुअल डिवाइस। इसके अलावा हमारे पास मॉडेम है, जिसको हम कहते हैं मॉडुलेटर डिमॉडुलेटर, फुल फॉर्म इसका मॉडेम, जिसको हम कहते हैं मॉडुलेटर एंड डिमॉडुलेटर। ये दो काम करते हैं। देखिए आपके कंप्यूटर के साथ एक वायर कनेक्टेड है जो इसको इंटरनेट के थ्रू ब्रॉडबैंड के थ्रू दूसरे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करता है। तो जो यहाँ यहाँ से हम डेटा भेज देते हैं उसको मॉडुलेट किया जाता है, उसको एनकोड किया जाता है, ठीक है, कोड किया जाता है, एनकोड किया जाता है या कोड कहें आप उसको, तो एनकोड करके उसको भेजा जाता है दूसरे कंप्यूटर पे, ठीक है। और यहाँ से जो डेटा वापस आता है ये भी यहाँ से कोड करके भेजेगा, तो उसको हमने यहाँ पे डी कोड करना है, उसके बाद ही हम उसको समझ पाते हैं। तो ये एनकोड करना और डी कोड करना ये किसका काम है? मॉडेम का काम, इसलिए इसको मॉडेम कहते हैं या मॉडुलेटर डिमॉडुलेटर।
तो ये जो हमारे पास डिवाइस है दोनों काम करता है, आते हुए डेटा को डिकोड करता है और जाते हुए डेटा को एनकोड करता है, इसलिए इसको मॉडेम कहते हैं। ये हमारे पास डुअल डिवाइस है, दो काम करता है। तो ये हमारे पास पहली बार किस शख्स ने लाया, ये वो है डेनिस सी हेस, 1977 में इन्होंने हमारे पास लाया। मैंने यहाँ पे लिखा device that connects a computer और router to a broadband network, ठीक है, जहाँ से आप डेटा जो है एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं और वहाँ से रिसीव भी कर सकते हैं। इसके बाद आता है हमारे पास हेडसेट। हेडसेट हमारे पास एक ऐसा हेडफोन कहेंगे जिसमें हमारे पास माइक भी रहता है, इस तरह से इसमें माइक भी रहता है और यहाँ पे हमारे पास हेडफोन्स भी रहते हैं, ठीक है, जो आपने अक्सर कॉल सेंटर्स वगैरह में देखे हुए होते हैं, जो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके पास ये रहता है। तो ये जो हमारे पास हेडफोन्स भी रहता है और माइक भी रहता है, इसको हम हेडसेट कहते हैं। ये दोनों काम करता है, एक तो हम रिसीव भी कर सकते हैं वहाँ से वॉइस और यहाँ से भेज भी सकते हैं वॉइस, दोनों काम करता है, इसलिए इसको हम डिवाइस डिवाइस की कैटेगरी में रहते हैं। Allows user to talk and listen at the same time. किसने बनाया था ये? एन बाल्डविन, जो मैंने पहले आपको कहा था, उसी ने इसका भी ईजाद किया है, हेडसेट का भी। इसके बाद आता है हमारे पास टच स्क्रीन। टच स्क्रीन हमारे पास एक ऐसा डिस्प्ले है, एक ऐसा मॉनिटर है जिसमें हम टच भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास डिस्प्ले है, पहले तो आपको माउस का यूज़ करना पड़ता था और कीबोर्ड का यूज़ करना, इस्तेमाल करना पड़ता था, तो अब आप, आपने उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अब आप डायरेक्टली जो है स्क्रीन पे ही कोई भी आइटम जो है सेलेक्ट कर सकते हैं या कोई भी चीज़ जो है ड्रॉ वगैरह कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके पास टच स्क्रीन है। ये इंटरेक्टिव जो है डिस्प्ले है आपके पास। ऐसे इंटरेक्टिव डिस्प्ले को हम टच स्क्रीन कहते हैं। इसके साथ हम इंटरेक्ट कर सकते हैं, फिंगर के साथ भी इंटरेक्ट कर सकते हैं या स्टाइलस के साथ भी इंटरेक्ट कर सकते हैं। हम आपने देखा हमारे पास आज बहुत सारे ऐसे लैपटॉप्स आते हैं जहाँ पे हम टच कर सकते हैं स्क्रीन को डायरेक्टली, वहाँ पे कोई आइटम को सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई फाइल को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे स्क्रीन को हम कहते हैं टच स्क्रीन। डुअल डिवाइस है हमारे पास, किसने बनाया था? ई ए जॉनसन ने 1965 में इसको ईजाद किया था। इसके अलावा हमारे पास यूएसबी ड्राइव है, जो आपके जिसको हम पेन ड्राइव कहलाते हैं। तो पेन ड्राइव भी हमारे पास डुअल डिवाइस है, इस पर आप डेटा डाल भी सकते हैं, उससे डेटा निकाल भी सकते हैं, ठीक है। तो दोनों काम से ले सकते हैं। इसको पहली बार किसने बनाया था? डॉ मोरन ने बनाया था और इंडिया में अजय भट्ट को इसका श्रेय दिया जाता है। साउंड कार्ड हमारे पास है जो शर्मन गूच ने बनाया था। साउंड कार्ड क्या करता है, अगर आप इसको, इसके लिए एक पोर्ट रहता है आपके कंप्यूटर में, उसमें डाल के जो है आप साउंड को एनहेंस कर सकते हैं, या वीडियो कार्ड्स रहते हैं उससे आप, आप वीडियो की क्वालिटी को दूसरे जो है सिस्टम्स में उसको देख सकते हैं, वीडियोस को, और उसकी वीडियो क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारे डुअल डिवाइसेस हैं, input आउटपुट और भी डिवाइसेस हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो वो डिवाइसेस भी आप देख सकते हैं इंटरनेट पे। बस ये याद रखना है किसने बनाया है। हालांकि ये जो मैंने अभी तक आपको input आउटपुट Devices और डुअल डिवाइसेस पढ़ाए हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर क्वेश्चन इन्हीं में से पूछे जाते हैं, इसलिए इनको आपने अच्छी तरह से याद रखना है, ठीक है। I hope कि आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। इसमें हमने सभी चीज़ों को अच्छी तरह से डिस्कस किया है, चाहे वो प्रिंटर्स हो, चाहे वो हमारे पास मॉनिटर्स वगैरह हो, हर एक चीज़ को हमने अच्छी तरह से डिस्कस किया है। इसी के साथ हमारा input एंड Output Devices का जो टॉपिक है वो ख़त्म होता है आज। इसके बाद हम और नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे कौन सा हम आपके लिए लेके आ जाएंगे। लेकिन फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर्स भी हम अभी चल रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स क्या आता है, उसमें ये सभी चीज़ें आते हैं, जनरेशन्स आता है, उसमें ये भी आपके पास input Output Devices आता है। अभी हम आर्किटेक्चर पढ़ेंगे और उसके साथ साथ फिर हम नंबर सिस्टम को भी उसी में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब चैनल को करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपसे इजाज़त लेते हैं, अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।